नमस्कार दोस्तों, आपका हार्दिक स्वागत है हमारे अपने चैनल STUDENT ADDA LIVE में। दोस्तों, आज की एक खबर की जानकारी बताना चाहूँगा, जो कि आज के डेट में मैं मध्यकालीन भारत का इतिहास, मध्यकालीन भारत के बारे में पूरी कॉन्सेप्ट, फुल कॉन्सेप्ट की जानकारी मैं आपको एकदम लेकर के आया हूँ, जिसमें बेसिक से आपको इतिहास के बारे में जानकारी बताई जाएगी। ठीक है, जिसमें कि सिर्फ आपके वन लाइनर क्वेश्चन है, जो कि आपके एग्जाम के लिए जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो आते हैं प्रत्येक वर्ष जो रिपीट होती जाते हैं, सिर्फ उन्हीं क्वेश्चनों को मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूं, जिसमें कि आपको ए टू जेड जानकारी आपको दी जाएगी। आपका हार्दिक स्वागत है हमारे अपने चैनल STUDENT ADDA LIVE में। मैं अमर। दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं समय न गंवाते हुए, क्योंकि आप समय कम है और पढ़ाई बहुत करनी है, क्योंकि आपको पता होगा JPSC का एग्ज़ाम जो है दो मई से स्टार्ट होने वाला है। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। चलिए दोस्तों, आज के डेट की जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन में आते हैं, भारत का मध्यकालीन इतिहास, सामान्य ज्ञान एमसीक्यू के बारे में पूरी जानकारी आज हम पढ़ते हैं। ठीक है, जिसमें कि आपको पूरी जानकारी दी गई है। तो चलिए दोस्तों बताना चाहूँगा, सबसे पहला क्वेश्चन जो आज आज का आ जाता है, हसन निजामी और फ़क ए मुदब्बिर किसके दरबारी कवि थे? जिसका सही आंसर हो जाता है ए कुतुबुद्दीन ऐबक के दरबारी कवि थे। इसका जो है हसन निजामी और फ़क ए मुदब्बिर जो है कुतुबुद्दीन ऐबक के दरबारी कवि थे। ठीक है, उसके बाद आपका आज के डेट का जो दूसरा क्वेश्चन हो जाता है, मोहम्मद गौरी ने पहली बार भारत पर आक्रमण कब किया था? मोहम्मद गौरी ने सबसे पहली बार जो है ग्यारह सौ पचहत्तर ईस्वी में भारत पर आक्रमण किया था। मोहम्मद गौरी ने भारत पर ग्यारह सौ पचहत्तर में भारत के मुल्तान पर आक्रमण सबसे पहले किया था। ठीक है, सबसे पहले जो आक्रमण किया था मुल्तान पर, उस समय वहाँ का करमात जाति के मुस्लिम शासकों का राज्य था। ठीक है, उसके बाद आप उसके बाद आज का नेक्स्ट क्वेश्चन रह जाता है, किसके काल को मुगल चित्रकला का स्वर्णकाल कहा जाता है? किसके काल को मुगल चित्रकला का स्वर्णकाल कहा जाता है? सही आंसर हो जाएगा जहांगीर। जहांगीर के काल को मुगल चित्रकला का खूब विकास हुआ, उसका काल मुगल चित्रकला का स्वर्णकाल कहा जाता है। ठीक है, यानी कि जहांगीर के समय में चित्रकला का खूब विकास हुआ, मुगल चित्रकला का, जिसको स्वर्णकाल भी कहा जाता है। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, किसका काल मुगल वास्तुकला का स्वर्णकाल कहा जाता है? शाहजहां के काल को वास्तुकला का स्वर्णयुग भी कहा जाता है। इन्होंने प्रमुख स्मारकें जो बनवाई है, ठीक है, ताजमहल आगरा में जो स्थित है, लाल किला जो कि दिल्ली में स्थित है, मोती मस्जिद जो कि आगरा में स्थित है, और वहीं जामा मस्जिद जो कि दिल्ली में अवस्थित है, जो कि शाहजहां के काल में बनाया गया है। ठीक है, इसी कारण से स्वर्णयुग कहा गया है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, मोहम्मद बिन कासिम ने भारत पर आक्रमण कब किया था? मोहम्मद बिन कासिम ने भारत पर आक्रमण 712 ईस्वी में किया हुआ था, जो कि ऑप्शन नंबर वन है। ठीक है, उस समय सिंध के राजा दाहिर थे। ठीक है, 712 ईस्वी में जब मोहम्मद बिन कासिम ने आक्रमण किया था उस समय सिंध के राजा दाहिर थे। ठीक है, उसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, लिंग लिंगराज मंदिर किस प्रदेश में है? लिंगराज मंदिर जो है उड़ीसा राज्य में है। ठीक है, लिंगराज मंदिर उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर में है। इसे जजाति केसरी द्वारा बनवाया था। यह ग्यारहवीं शताब्दी में बनवाया गया, लेकिन फिर भी इसे कुछ हिस्से को चौदह साल सौ साल पुराना पुराने हैं। ठीक है, यानी कहा जाए तो एक तरह से लिंगराज मंदिर को जो है ग्यारहवीं शताब्दी में जो है पुनर्निर्माण किया गया, क्योंकि इसके कुछ हिस्से जो है चौदह सौ साल पुराने माने जाते हैं। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, नटराज की कांस्य की मूर्ति किस वंश से संबंधित है? नटराज के कांस्य की मूर्ति जो है चोल वंश से संबंधित है। ठीक है, क्योंकि नटराज का अर्थ होता है तांडव नृत्य में की मुद्रा में शिव। ठीक है, आप लोगों ने भी नटराज का मूर्ति देखा होगा तो उसमें जो है मुद्रा में शिव की मुद्रा तांडव करते हुए फोटो आए हुए हैं। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, अमोघ वर्षा किस वंश से संबंधित था? अमोघ वर्षा जो है राष्ट्रकूट वंश से संबंधित है। ठीक है, जो कि अमोघ वर्ष जो है राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक था। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, ब्रिटेन की रानी एलिजाबेथ प्रथम किसकी समकालीन थी? ब्रिटेन की रानी एलिजाबेथ प्रथम किसके समकालीन थी? जो कि सही आंसर हो जाएगा वो अकबर के समकालीन थी। एलिजाबेथ प्रथम जो है पंद्रह से सोलह सौ तीन ईस्वी तक इंग्लैंड की रानी थी, जो कि वह अकबर के समकालीन थी। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, अब्दुल कादिर बदायूनी, नकीब खान और थानेश्वर किसके दरबार में थे? जिसका सही आंसर हो जाएगा वो अकबर के दरबार में अब्दुल कादिर बदायूनी, नकीब खान और थानेश्वर अकबर के दरबार में थे। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, किताब उल अल हिंद की रचना किसने की? किताब अल हिंद की रचना किसने की? सही आंसर हो जाएगा अलबरूनी ने। अलबरूनी ने सर्वप्रथम भारतीय संस्कृति का अध्ययन किया था एवं अलबरूनी महमूद गजनवी के साथ भारत आया था, उसने ही किताब उल हिंद की रचना की। यहाँ तीन क्वेश्चन आ जाते हैं आपके। ठीक है, सर्वप्रथम संस्कृति का अध्ययन, भारतीय संस्कृति का अध्ययन जो है अलबरूनी ने किया एवं भारत अलबरूनी के साथ नहीं, महमूद गजनवी के साथ लेखक जो है अलबरूनी आया था और अलबुन किताब उल हिंद की रचना किसने की? अलबरूनी ने। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, किस सल्तनत कालीन राजा ने अपने अमीरों के बीच उसकी इजाज़त के बिना दावतों त्योहार मनाने पर रोक लगा दी? ठीक है, इसका सही आंसर है अलाउद्दीन खिलजी। यानी अलाउद्दीन खिलजी ने अपने राज्य के विद्रोह को दबाने तथा विद्रोह की आशंका से बचने के लिए अपने अमीरों के बीच दावतों पर रोक लगा दी थी। ठीक है, उसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, अलाई दरवाज़ा किसका प्रवेश द्वार है? अलाई दरवाज़ा जो है कुतुब मीनार का प्रवेश द्वार को कहा जाता है, जो कि इसे 1311 ईस्वी में अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा बनवाया गया है। इसी कारण से उसे अलाई दरवाज़ा का नाम भी दिया गया है। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, बाबर ने भारत पर सबसे शक्तिशाली राजा किसे बनाया बताया है? बाबर ने भारत का सबसे शक्तिशाली राजा किसे बताया है? सही आंसर है कृष्णदेव राय को जो है भारत का सबसे शक्तिशाली राजा बताया है। कृष्णदेव राय के बारे में जान लेते हैं। कृष्णदेव राय विजयनगर साम्राज्य का सबसे महान राजा थे। उनका राज्य वर्तमान में तमिलनाडु, केरल, उड़ीसा, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश में फैला हुआ था। बाबर ने कृष्णदेव राय को भारत की सबसे शक्तिशाली राजा बताया है। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, निम्नलिखित शहरों में से एक प्रसिद्ध स्मारक रूमी दरवाज़ा कहाँ स्थित है? रूमी दरवाज़ा जो है लखनऊ में अवस्थित है। ठीक है, रूमी दरवाज़ा लखनऊ में अवस्थित है। यह अवधि वास्तुकला में बना है। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, फिरदौस मंजिल किस मुगल राजा को कहा जाता था? फिरदौस मस्जिद जो है एक उपनाम है जो कि शाह आलम द्वितीय को कहा जाता था। शाह आलम द्वितीय एक मुगल सम्राट था जिसे अंग, अंग्रेजों के हाथों बक्सर के युद्ध में हार मिली थी। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, मेहरुनिसा किस नाम से प्रचलित थी? मेहरुनिसा जो है नूरजहां के नाम से प्रचलित थी। मेहरुनिसा शेर अफगान की विधवा और जहांगीर की पत्नी थी, जिसे जहांगीर ने नूरजहां की उपाधि दी थी। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट आ जाता है, शराब गुटखा किस रहस्यवादी कवि की हस्तलिपि है? सही आंसर हो जाएगा Bhagat Pipa. Option number A Bhagat Pipa की जो है हस्तलिपि है शराब गुटखा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, कबीर किसके शिष्य थे? कबीर जो है रामानंद के शिष्य थे। कबीर रामानंद के शिष्य थे। रामानंद भक्ति काल के प्रमुख संत थे। कबीर के बारह शिष्य थे, जिसमें प्रमुख थे अनंत नांद, उसके बाद ससुरानंद, सुखानंद, नरारी दास, भवानंद, भगत पीपा, कबीर, सेन, धन्ना, रविदास और दो महिलाएं थी जिसका नाम था शिष्य सुसुरी और पद्मावती। ठीक है, उसके बाद अकबरनामा किस भाषा में है? अकबरनामा जो है फारसी भाषा में है, जिसकी रचना जो है अबुल फजल द्वारा की गई थी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, मोहम्मद गौरी का अंतिम अभियान किसके खिलाफ था? जिसका सही आंसर है खोखर। मोहम्मद गौरी का अभियान खोखरों के खिलाफ था। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट आ जाता है, महमूद गजनवी के साथ भारत कौन आया था? महमूद गजनवी के साथ भारत अलबरूनी आया था, जो कि मैंने इस, इससे पहले भी पढ़ा है। ठीक है, जो कि अलबरूनी महमूद गजनवी के दरबार को शोभित विद्वान था, वह उसके भारत आक्रमण के समय भारत आया था। ठीक है, उसके बाद औरंगजेब किस वाद्य यंत्र बजाने में निपुण था? औरंगजेब जो है वीणा बजाने में निपुण था। ठीक है, हालांकि उसे अपने राज्य में संगीत पर रोक लगा दी थी। इल्तुतमिश द्वारा 175 ग्राम का जारी सिक्का किस धातु का था? इल्तुतमिश जो 175 ग्राम का एक सिक्का जारी किया था वो चांदी का था। ठीक है, इल्तुतमिश ने चांदी, तांबे, चांदी का टंका और तांबे का जीतल चलाया, जो पूरी तरह से अरबी सिक्के थे। इसमें चांदी का सिक्का 175 ग्राम का था। ठीक है, उसके बाद आज का क्वेश्चन हो जाता है, मलेबिद और वेल्लूर के मंदिर किस वंश के राजाओं ने बनवाए? मलेबिद और वेल्लूर के मंदिर जो है होयसल राजवंश ने बनवाया था। ठीक है, उसके बाद आपका आज का डेट के नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है। उसके बाद आज का नेक्स्ट क्वेश्चन जो आ जाता है, निम्नलिखित में से सही क्रम में क्या है, जो कि दिया गया है तुगलक, खिलजी, गुलाम, लोदी, यानी किस वंश, कौन सा वंश सबसे पहले आए हुए थे, ये जानकारी। ठीक है, जो कि सही क्रम है गुलाम, खिलजी, तुगलक और बाद में लोदी आया। ठीक है, दिल्ली सल्तनत में कुल पांच राजवंशों का राज्य रहा। इसमें गुलाम वंश का शासनकाल जो है बारह छः से बारह सौ नब्बे ईस्वी तक रहा। वहीं खिलजी वंश का शासक जो है बारह सौ नब्बे से तेरह सौ बीस ईस्वी तक रहा। वहीं फिर तुगलक वंश का जो शासन रहा तेरह सौ बीस से चौदह सौ चौदह तक राज्य किया। इसके बाद सैयद वंश ने चौदह सौ चौदह से चौदह सौ इक्यावन तक और बाद में सबसे लास्ट में लोदी वंश का जो शासक रहा चौदह सौ इक्यावन से पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी तक रहा। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी का वर्ष किस युद्ध के लिए प्रसिद्ध है? पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी का वर्ष जो है हल्दी घाटी के युद्ध के लिए प्रसिद्ध है, क्योंकि हल्दी घाटी का युद्ध 21 जून पंद्रह सौ छिहत्तर को राणा प्रताप और अकबर के सेनापति मानसिंह के बीच हुआ था। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, पानीपत का तीसरा युद्ध किनके बीच हुआ था? पानीपत का तीसरा युद्ध जो है मराठा और अफगान के बीच हुआ था, जिसका पूरा विश्लेषण दिया गया है। पानीपत का तीसरा युद्ध सदाशिव भाव की मराठा सेना और अहमद शाह अब्दाली की अफगान सेना के बीच हुआ, जिसमें मराठों की हार हुई और उनके साठ से सत्तर हजार सैनिक मारे गए, उनमें कई योद्धा भी मारे गए। इसमें अफगानों का रुहेलो रुहेलों और अवध के राजाओं ने साथ दिया, जबकि मराठाओं को राजपूत और जाटों का साथ प्राप्त नहीं हो सका। ठीक है, शायद इसी कारण से जो है पानीपत की तीसरी लड़ाई में मराठा हार गए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, आगरा की कौन सी इमारत मास्को के सेंट कैथेड्रल की तरह है? आगरा की जो है कौन सी इमारत मास्को के सेंट कैथेड्रल की तरह है, जो कि सेंट कैथेड्रल एक चर्च है। ठीक है, जो कि सही आंसर हो जाएगा मोती मस्जिद। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, बहमनी साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी? बहमनी समाज की साम्राज्य की राजधानी गुलबर्गा थी। ठीक है, जो कि 1425 ईस्वी में बदलकर बीदर कर दी गई। ठीक है, गुलबर्गा का नाम 1425 ईस्वी में बदलकर बीदर कर दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, निम्नलिखित में से कौन वीणा बजाता था? वीणा जो बजाता था वह औरंगजेब बजाता था। औरंगजेब एक कुशल शासक था, हालांकि उसने अपने राज्य पर संगीत पर प्रतिबंध लगा दिया है। तुंगभद्रा के तट पर कौन सा साम्राज्य विकसित हुआ था? तुंगभद्रा नदी के तट पर कौन सा साम्राज्य विकसित हुआ था? वो है विजयनगर साम्राज्य विकसित हुआ था, जिसका विजयनगर साम्राज्य की स्थापना जो है दो भाई हरिहर और बुक्का नामक दो सगे भाइयों द्वारा की गई। यह मध्यकाल का सबसे बड़ा हिंदू साम्राज्य था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, सड़क ए आजम किन शहरों को जोड़ती थी? सड़क ए आजम जो है आगरा और सासाराम को जोड़ती थी। ठीक है, जिसका निर्माण शेरशाह सूरी के द्वारा कराया गया। उसने अपनी राजधानी आगरा और गृहनगर सासाराम के बीच बनवाया। ठीक है, उसके बाद निम्नलिखित में से किसकी हत्या उसके बेटे ने की थी? ठीक है, जिसका सही आंसर हो जाएगा राणा कुंभा। राणा कुंभा की हत्या उसके पुत्र ने की थी। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, राणा कुंभा ने चित्तौड़ का विजय स्तंभ किस युद्ध के युद्ध में विजय के बाद बनवाया था? जिसका सही आंसर है सारंगपुर युद्ध के बाद ही विजय स्तंभ चित्तौड़ का विजय स्तंभ बनवाया था। विजय स्तंभ चित्तौड़ में है जो कि सैंतीस मीटर ऊंचा है। इसे मेवाड़ नरेश राणा कुंभा ने महमूद गजनी के नेतृत्व वाली मालवा और गुजरात की सेनाओं पर विजय के स्मारक के रूप में 1442 से चौदह के बीच बनवाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, जोधपुर के निकट ओसियां नामक शहर किस वंश के राजपूत राजाओं ने विकसित किया था? जिसका सही आंसर हो जाएगा प्रतिहार। ओसियां का शहर जोधपुर के निकट प्रतिहार वंशी राजपूत राजाओं द्वारा विकसित किया है। यहाँ नागभट, मिहिर भोज जैसे राजपूत राजाओं द्वारा बनाए गए मंदिर हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, कृष्णदेव राय ने के क्षेत्र में वर्तमान के किस प्रदेश के में प्रदेश के हिस्से नहीं थे? यानी कृष्णदेव राय के क्षेत्र में वर्तमान के किस प्रदेश के हिस्से नहीं थे? इसका सही आंसर है महाराष्ट्र। यानी कि कृष्णदेव राय विजय नगर साम्राज्य के सबसे महान राजा थे। उनका वर्तमान राज्य तमिलनाडु, केरल, उड़ीसा, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश में फैला हुआ था। बाबर ने कृष्णदेव राय को भारत का शक्तिशाली राजा बताया था। पूर्व पश्चिम समुद्र दिशावर की उपाधि किसने दी थी? किसने धारण की थी? पूर्व पश्चिम समुद्र दिशावर की उपाधि जो है वो हरिहर प्रथम ने धारण की थी। ठीक है, हरिहर प्रथम ने तुंगभद्रा के दक्षिण के राज्य पर अधिकार कर लिया था। उसने पूर्व पश्चिम समुद्र दिशावर की उपाधि धारण की थी, जिसका अर्थ होता है पूर्व और पश्चिम दिशा के समुद्र का स्वामी। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, फारसी इस्लामिक विद्वान कमालुद्दीन अब्दुल रज्जाक इब्न इसाक समरकंदी ने 1440 के दशक में किस भारतीय शहर की यात्रा की थी? जिसका सही आंसर है कालीकट। कमालुद्दीन अब्दुल रज्जाक इस इब्न इसाक समरकंदी नामक इस्लामिक विद्वान ने कालीकट की यात्रा की। कालीकट भारत के मालाबार तट पर स्थित है। उसने कालीकट की संस्कृति के बारे में कई उपयोगी लेख भी लिखे हैं। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, रुकैया बेगम किस मुगल शासक की पत्नी थी? जिसका सही आंसर है अकबर। रुकैया बेगम जो है मुगल शासक अकबर की पहली पत्नी थी, जो कि पंद्रह से 1605 ईस्वी तक अकबर की पत्नी रही। रुकैया बेगम के पिता हसन मिर्जा अकबर के चाचा और हुमायूं के सबसे छोटे भाई थे। ठीक है, उसके बाद आ जाता है रजिया सुल्तान किसकी पत्नी थी? रजिया सुल्तान मलिक अल्तुनिया की पत्नी थी। ठीक है, जिसका ऑप्शन हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक।
नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, बारह सौ तिरानवे ईस्वी में मार्को पोलो ने किस भारतीय राजा की यात्रा की थी, राज्य की यात्रा की थी? जिसका सही आंसर है होयसल। मार्को पोलो ने बारह सौ तिरानवे ईस्वी में भारत के होयसल राज्य की यात्रा की और यहाँ के धन संपदा आदि का विस्तार से उल्लेख किया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, खिज्र खान ने किस वंश की स्थापना की? खिज्र खान ने सैयद वंश की स्थापना की थी चौदह सौ चौदह ईस्वी में। ठीक है, उसके बाद ग्रैंड ट्रंक रोड का पुनर्निर्माण किसने कराया? जिसका सही आंसर है शेरशाह सूरी के द्वारा ग्रैंड ट्रंक का ग्रैंड ट्रंक रोड का निर्माण करवाया गया, जो कि मौर्य काल में हुआ था। तब उसे उत्तरापथ उत्तर पथ कहा जाता था। ठीक है, जिसका पुनर्निर्माण शेरशाह सूरी ने कराया और इसका नाम जो है सर चेंज करके सड़क ए आजम रखा। ठीक है, उसके बाद आ जाता है तालीकोटा का युद्ध किस वर्ष हुआ था? तालीकोटा का युद्ध जो है पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में हुआ था। तालीकोटा युद्ध का युद्ध विजयनगर साम्राज्य और डेक्कन सल्तनतों की संयुक्त सेनाओं के बीच पंद्रह सौ पैंसठ में हुआ था, जिसमें विजयनगर के सेनापति सदाशिवराय की हार हुई थी। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, औरंगजेब के समय राजपूत विद्रोह कब हुआ था? औरंगजेब के समय जो राजपूत विद्रोह हुआ था सोलह सौ उनहत्तर ईस्वी में हुआ था। ठीक है, जिसमें राजपूत विद्रोह हिंदुओं पर जजिया कर लगाने के कारण हुआ था। उसके बाद आ जाता है शाहजहां की मृत्यु कब हुई? शाहजहां की मृत्यु जो है सोलह सौ छियासठ ईस्वी में हुई। शाहजहां और उसके पुत्र औरंगजेब ने सोलह से अंठावन में कैद में डाल दिया शाहजहां को। ठीक है, जहां आठ साल जेल में बंद रहने के बाद उसकी मृत्यु हो गई थी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, पालखेड़ का युद्ध कब हुआ था? पालखेड़ का युद्ध जो है सत्रह सौ अट्ठाईस ईस्वी में हुआ था। पालखेड़ का युद्ध बाजीराव और हैदराबाद के निजाम उल मुल्क की सेनाओं के बीच सत्रह सौ अट्ठाईस में हुई थी, जिसमें निजाम की बुरी तरह पराजय हुई थी। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, शनिवार वाड़ा किस वंश से संबंधित है? शनिवार वाड़ा जो है मुगल से नहीं है, मराठा से संबंधित है। ठीक है, जो कि मराठा साम्राज्य के पेशवा को बैठने का स्थान था। इसका विकास पेशवा बाजीराव प्रथम के समय में हुआ था। ठीक है, तो दोस्तों बताना चाहूँगा, अगर आप वीडियो में जो भी आपको क्वेश्चन बताए जा रहे हैं उस क्वेश्चन को साथ ही अपने याद भी करते जाएंगे तो सबसे बेहतर होगा। ठीक है, क्योंकि आपको भी पता होगा कि JPSC की एग्ज़ाम जो आ रही है वो जल्द से जल्द ही दो मई को होने वाली है, जिसमें समय आपको बहुत कम दिया गया है। ठीक है, तो जल्द बेहतर होगा कि आप जो है वीडियो को पढ़ते साथ याद भी करते जाएं एवं उसका नोट बनाएं। नोट बनाने से होगा क्या, जल्द से जल्द भी याद होगा और आप उसका दोबारा रिवीजन भी कर सकते हैं साथ ही। ठीक है, उसके बाद आपका चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, कौन से मुगल राजा ने दर मुगल राजा के दरबार में हिंदुओं को ज़्यादा मुस्लिम मनसबदार थे? सही आंसर है औरंगजेब। औरंगजेब के समय में हिंदू मनसबदारों की संख्या अधिक थी। ठीक है, और हमारे अगर इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल पे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा देंगे। अभी तक आपने, आशा करता हूँ अभी तक आपने जो है सब्सक्राइब कर दिया होगा और वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ ज़रूर किया होगा। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब्ती प्रथा और दहसाला प्रथा किसने शुरू कराया? जब्ती प्रथा और दहसाला प्रथा का शुरुआत जो है टोडरमल ने करवाया था। टोडरमल जो है अकबर के नवरत्नों में से एक थे। उनका मुख्य कार्य राजस्व का कार्य देखना था। जब्ती प्रथा और दहसाल प्रथा टोडरमल ने ही शुरू करवाई थी। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, किसने अपने भाई उलूग खां और नुसरत खां को गुजरात आक्रमण के लिए भेजा था? जिसका सही आंसर है अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी ने ही उलूग खां और नुसरत खां को गुजरात के आक्रमण के लिए करने के लिए भेजा था। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, मीनाक्षी मंदिर का निर्माण किस काल में हुआ था? मीनाक्षी मंदिर का निर्माण जो है पांड्य काल में हुआ था, यानी कि पांड्य वंश के राजाओं ने करवाया था। यह मदुरई में है जो पांड्य वंश की राजधानी थी। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, चांदी का टंका और तांबे का जीतल किसने चलवाया था? चांदी का टंका और तांबे का जीतल इल्तुतमिश के द्वारा चलवाया गया था, जो कि भारत के पहले शुद्ध अरबी सिक्के थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, तैमूर ने भारत पर आक्रमण किसके समय किया? तैमूर ने भारत पर आक्रमण जो है महमूद शाह तुगलक के समय में किया था, जो कि तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में आक्रमण किया था। उस समय दिल्ली का शासक जो है तुगलक तुगलक वंशी महमूद शाह तुगलक था। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, इक्ता प्रथा का अंत किसने किया? इक्ता प्रथा का अंत अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा हुआ था। इक्ता प्रथा का अंत अलाउद्दीन खिलजी ने किया। इस प्रथा को इल्तुतमिश ने शुरू किया था। इसके अंतर्गत सैनिकों को राज्य अधिकारियों को वेतन के बदले भूमि दी जाती थी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, ओसिया का मंदिर किसने बनवाया? ओसिया का मंदिर जो है गुर्जर प्रतिहार के द्वारा बनवाया गया है। ओसिया ने अनेक प्रसिद्ध मंदिर हैं, इन्हें गुर्जर प्रतिहार राजवंशी राजाओं ने बनवाया। ये मंदिर नागभट प्रथम, मिहिर भोज, नागभट द्वितीय द्वारा बनवाए गए थे। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, चंगेज खां का समकालीन कौन था? चंगेज खां के समकालीन जो थे इल्तुतमिश थे। ठीक है, जो कि इल्तुतमिश के समय में मंगोल का राजा था चंगेज खां। ठीक है, यानी चंगेज खां जो है इल्तुतमिश के समय मंगोल का राजा था।
ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, प्राथमिक माध्य प्राथमिक मध्यकाल के दौरान जेजाक भुक्ति किस जगह को कहा जाता था? जेजाक भुक्ति जो है बुंदेलखंड को कहा जाता था। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, मुगल काल में न्याय का सर्वोच्च अधिकारी कौन था? मुगल काल में जो है न्याय का सर्वोच्च अधिकारी काजी अल कुजात होता था। ठीक है, जिसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, जहांगीर के दरबार में ब्रिटेन के शासक जेम्स प्रथम का कौन सा राजदूत भारत कौन सा राजदूत आया था? जिसका सही आंसर है थॉमस रो। जहांगीर के दरबार में थॉमस रो को को जेम्स प्रथम ने भेजा था, जो व्यापारिक अनुमति लेने में सफल रहा था। उसके बाद मुगल शासक मोहम्मद शाह को किस नाम से जाना जाता था? मुगल शासक मोहम्मद शाह को जो है रंगीला बादशाह के नाम से जाना भी जाता था। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, मुगल राजा शाह आलम द्वितीय का असली नाम क्या था? मुगल राजा शाह आलम द्वितीय का असली नाम अली गौहर था। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, मुगल शासक मोहम्मद शाह अली का असली नाम क्या था? मोहम्मद शाह अली का असली नाम जो था रोशन अख्तर था। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, अलाई दरवाज़ा को किसने बनवाया? अलाई दरवाज़ा को अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा बनवाया गया था। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, बीजापुर सुल्तान की स्थापना किसने की? बीजापुर सल्तनत की स्थापना किसने की? सही आंसर है यूसुफ आदिल शाह के द्वारा बीजापुर सल्तनत की स्थापना की गई थी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है कि बाबरनामा मूल रूप से किस भाषा में थी? बाबरनामा जो है मूल रूप से चगताई भाषा में थी। ठीक है, जो कि बाबरनामा की रचना बाबर ने ही की थी, यह मूल रूप से चगताई भाषा में थी। इसका अबुल फजल के द्वारा फारसी में तुजके बाबरी नाम से अनुवाद किया था। ठीक है, मंगोलों के सबसे ज़्यादा आक्रमण किसके शासनकाल में हुए? मंगोलों के जो सबसे ज़्यादा आक्रमण अलाउद्दीन खिलजी के काल में हुए थे। ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी ने इन आक्रमणों को निपटने के लिए लोह और रक्त की नीति अपनाई। उसने राज्य को सुरक्षित रहने के लिए पुराने किलों की मरम्मत कराई और नए किलों का निर्माण करवाया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, कुतुब मीनार का नाम किसने किसके नाम पे रखा गया था? कुतुब मीनार का नाम जो है बख्तियार काकी के नाम पर रखा गया था। ठीक है, जो कि सूफी संत था। कुतुब मीनार को इल्तुतमिश ने पूरा करवाया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, पूरी तरह से अरबी सिक्के भारत में सर्वप्रथम किसने चलवाए? पूरी तरह से अरबी सिक्के जो है भारत में इल्तुतमिश के द्वारा चलाया गया है। उसने चांदी का टंका और तांबे का जीतल चलवाया है। ठीक है, उसके बाद कुलीन प्रथा को बंगाल में किसने शुरू किया? कुलीन प्रथा को बंगाल में वल्लाल सेन के द्वारा शुरू किया गया था। वल्लाल सेन बंगाल का एक राजा था जो सेन वंश का राजा था। उसने बंगाल में कुलीन प्रथा को शुरू किया और बढ़ावा भी दिया। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, गुजरात के राजा भीमदेव द्वितीय ने किस आक्रमणकारी को हराया? गुजरात के राजा भीमदेव द्वितीय ने मोहम्मद गौरी को हराया था। ठीक है, जो कि आबू पर्वत के पास मोहम्मद गौरी को हराया था। उसका मार्गदर्शन उसकी माँ कायमा देवी ने किया। मोहम्मद गौरी को पकड़ लिया परंतु बाद में छोड़ भी दिया। ठीक है, चर्यापद की रचना किसने की? चर्यापद की रचना जो है महासिद्ध के द्वारा की गई। चर्यापद की रचना दसवीं शताब्दी में हुई थी। यह एक बौद्ध ग्रंथ है जिसकी रचना महासिद्ध ने की थी। इसकी रचना पाल वंश के दौरान की गई थी। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, सोलंकी वंश की राजधानी कहाँ थी? सोलंकी वंश की राजधानी जो थी अनहिलवार थी। ठीक है, सोलंकी वंश के गुजरात पर राज्य करने वाला एक प्राचीन वंश था जहाँ की राजधानी अनहिलवार थी। इस वंश का सर्वाधिक श्रेष्ठ राजा मूल राज था। उसके बाद आ जाता है अल्लखंड किस युद्ध से संबंधित है? अल्लखंड जो है महोबा का युद्ध से संबंधित है। अल्लखंड में परदीदेव यानी परमल के पृथ्वीराज से है ग्यारह सौ बेरासी ईस्वी में युद्ध का वर्णन है। इसकी रचना जगनिक नामक कवि ने की थी। ठीक है, उसके बाद 725 ईस्वी में अरब आक्रमणकारियों द्वारा नष्ट हो जाने के बाद दोबारा सोमनाथ मंदिर को किसने बनवाया? दोबारा सोमनाथ मंदिर को जो नागभट्ट के द्वारा बनवाया गया है, जो कि सबसे पहले 725 ईस्वी में अरब आक्रमण कर आक्रमणकारियों ने सोमनाथ मंदिर को तोड़ दिया था, जिसे नागभट्ट द्वितीय ने 815 ईस्वी में दोबारा बनवाया। इसे 1024 ईस्वी में महमूद गजनवी के द्वारा दोबारा तोड़ा गया था। ठीक है, उसके बाद राजपूतों ने किस अरब आक्रमणकारी की सेना को हरा दिया? सही आंसर है अल-जुनैद। गुर्जर प्रतिहार वंश के राजपूत राजा नागभट्ट प्रथम ने युद्ध में अरब आक्रमणकारी अल-जुनैद को हराकर वापस भेज दिया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, निम्नलिखित राजपूत वंशों में कौन सा अग्नि अग्रणी कुल से नहीं है? अग्रिम कुल से नहीं है। सही आंसर हो जाएगा कछवाहा। अग्रिम कुल से संबंधित राजपूत वंश थे चौहान, चालुक्य, परमार और प्रतिहार वंश। ठीक है, उसके बाद आ जाता है चचनामा कहाँ के इतिहास के बारे में संबंधित है? चचनामा जो है सिंध के इतिहास के बारे में संबंधित पुस्तक है। चच सिंध का एक राजा था। चच का साम्राज्य आधुनिक भारत, पाकिस्तान, अफगानिस्तान और ईरान के क्षेत्र में फैला हुआ था, जिसकी राजधानी ब्राह्मण ब्राह्मणावाद थी। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, मनसबदारी प्रथा कहाँ से ले ली गई थी? मनसबदारी प्रथा जो है मंगोलिया से लिया गया था। ठीक है, जो कि मनसबदारी प्रथा मुगल काल में प्रचलित थी। यह मूल रूप से मंगोलिया की बात की प्रथा थी। भारत में इसकी शुरुआत जो है अकबर के द्वारा किया गया था। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, पहली बार किस मुस्लिम राजा ने हज यात्रा राज्य के खर्चों पर करने का ऐलान किया था? सही आंसर है अकबर। अकबर ने ही पहली बार हज यात्रा को हज यात्रियों को राज्य के खर्चे पर भेजना शुरू किया। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, विजयनगर साम्राज्य में सर्वाधिक आयात की जाने वाली वस्तु क्या थी? विजयनगर साम्राज्य में सर्वाधिक आयात करने वाली वस्तु जो थी वह घोड़े, ठीक है, जिसने घुड़सवारी सेना को सुधारा जा सके। ठीक है, दिल्ली सल्तनत के दौरान बरीद किसे कहा जाता है? बरीद जो है समाचार वाहक या जासूस को कहा जाता था। ठीक है, दिल्ली सल्तनत के दौरान। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, फिरोज शाह तुगलक ने किस पुस्तक की रचना की थी? फिरोज शाह तुगलक ने फतुहात ए फिरोज शाही पुस्तक की रचना की थी, जिसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए फतु फतुहात ए फिरोज शाही। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, किसानों पर सिंचाई कर लगा किसने लगाया? किसानों पर सिंचाई कर जो है फिरोज शाह तुगलक के द्वारा लगाया गया। उसने सिंचाई कर नामक एक नया कर लगाया था। ठीक है, अरबों ने सिंध आक्रमण के दौरान बहुत से हिंदुओं को जबरन धर्मांतरण कर किया गया था। वो किसके अधिकार से वापिस हिंदू धर्म में आए? जिसका सही आंसर है देवल स्मृति। यानी कि मोहम्मद बिन कासिम ने 712 ईस्वी में सिंध पर आक्रमण किया, तब वहां के कई हिंदू को इस्लाम धर्म में परिवर्तन किया। फिर देवल ऋषि ने उनका शुद्धिकरण करवाया और उन्हें वापस हिंदू बनाया। ठीक है, तो ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन आ जाते हैं, इन्हें ध्यान से पढ़ लेंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, मुगल राज में काजी अल कुजात कौन था? मुगल राज में काजी अल कुजात जो है न्याय का सर्वोच्च अधिकारी को कहा जाता था।
नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, बीजापुर के आदिल शाह वंश की सेनापति अफजल खां का असली नाम क्या था? अफजल खां का असली नाम अब्दुल भटरी था, ठीक है, जिसे शिवाजी ने मारा था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दीन इलाही कब चला गया, चलाया गया? दीन इलाही धर्म जो है पंद्रह सौ बेरासी ईस्वी में चलाया गया। यह अकबर के द्वारा चलाया गया था दीन इलाही धर्म, ठीक है। उसके बाद आ जाता है ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ है? ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह जो है अजमेर शरीफ में है, जो, जो कि एक सूफी संत थे, ठीक है, जिसे अभी अजमेर दरगाह के नाम से भी जाना जाता है। विट्ठल स्वामी का मंदिर किसने बनवाया? विट्ठल स्वामी का मंदिर जो है कृष्णदेव राय के द्वारा बनवाया गया था। कृष्णदेव राय विजयनगर साम्राज्य के राजा थे, जिन्होंने 1509 ईस्वी से 1530 ईस्वी तक राज्य किया। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, गुरु ग्रंथ साहिब का संकलन किसने किया? गुरु ग्रंथ साहिब का संकलन जो है गुरु अर्जुन देव के द्वारा किया गया था, ठीक है, जिसे गुरु अर्जुन देव सिखों के पांचवें गुरु थे, जहां उन्होंने उन्हें जहांगीर ने खौलते तेल में डलवाकर मार दिया था। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, दीवान ए अमीर को ही विभाग की स्थापना किसने की? दीवान ए अमीर को ही विभाग की स्थापना जो है मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा की गई थी, ठीक है, जो कि दिल्ली सल्तनत में एक प्रमुख मंत्रालय था, जिसकी स्थापना मोहम्मद बिन तुगलक ने की थी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, मुरीद किसे कहा जाता था? मुरीद जो है सूफी संतों के शिष्य को कहा जाता था, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, पादशाह गाजी। पादशाह गाजी किस मुगल सम्राट को कहा जाता था? पादशाह गाजी जो है जहांगीर को कहा जाता था, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, चंदावर का युद्ध किन राजाओं के बीच हुआ? चंदावर का युद्ध जो है मोहम्मद गोरी और जयचंद के बीच हुआ था, ठीक है, जो कि ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में युद्ध हुआ था। इस युद्ध में जयचंद लड़ते हुए मारा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, गुरु नानक देव का जन्म कब हुआ था? गुरु नानक देव का जो जन्म है 20 अक्टूबर चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी को हुआ था। यह दिन प्रकाश उत्सव के रूप में मनाया जाता है। मार्को पोलो किस राज्य के क्षेत्र में तेरहवीं शताब्दी के अंत में भारत आया था? मार्को पोलो जो है पांड्य राजा के क्षेत्र, पांड्य वंश के काल में भारत आया था। आज का जो लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है, जो कि आधुनिक भारत का है, मुल्क एक खादिम के नाम से कौन जाना जाता है? ठीक है, मुल्क एक खादिम के नाम से मराठा साम्राज्य जाना जाता है, ठीक है। तो दोस्तों आज का ये चैप्टर यहीं समाप्त होता है और ये जानकारी आपको कैसी लगी, ठीक है, ये हमें अपने कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएंगे।
और आप एक इस वीडियो के लिए लाइक ज़रूर करें, ठीक है, ताकि इतनी मेहनत करते हैं तो एक लाइक तो बनता है दोस्तों। लाइक करने के बाद सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा लेंगे ताकि इसी प्रकार से हम आगे आपके लिए वीडियो बनाते रहें और आपको जानकारी देते रहें। तो दोस्तों आपसे इतना तो उम्मीद रख ही सकते हैं कि वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे, लाइक कर लेंगे दोस्तों, ठीक है। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।